वास्तु निवारण के कुछ और उपाय बता रहे हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करें, वास्तु पुरुष की प्रार्थना करें। यदि दक्षिण पश्चिम में कटाव हो या परिवार में बेचैनी हो तो पितृ शांति करें। अगर घर में बेचैनी हो, घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हो तो पितृ शांति कराएं, पिंडदान कराएं, नाग बलि करें, नारायण बलि करें। प्रत्येक सोमवार को या अमावस के दिन रुद्री का पाठ कराएं। घर में गणपति की फ़ोटो और मूर्ति जरूर ही रखना चाहिए। पूजा कक्ष में हर प्रकार के ये बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आवश्यक होती हैं। पूजा जरूर करना चाहिए। नवग्रह शांति किए बिना घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। घर में हवन कराएं और कुछ वर्षों तक घर अगर खाली है, व्यक्ति को वास्तु शांति जरूर करानी चाहिए। वास्तु शांति पूजा करने के बाद उस घर में तीन महीने से ज़्यादा खाली नहीं रखना चाहिए। अगर आप किसी नए घर में प्रवेश करते हैं, जाते हैं, हवन करा लेते हैं और कहीं अलग रह रहे हैं, तो वहाँ पर उस रात्रि को जा कर के ज़रूर ही रहना चाहिए। और भूमिगत तहखाना है तो उसे कभी भी खाली नहीं रखें। दक्षिण पश्चिम के कमरे को कभी खाली नहीं रखना चाहिए। घर में पानी के बर्तन के पास एक शाम नियमित रूप से एक दीपक जलाना चाहिए और हर साल जो है ग्रह शांति ज़रूर करें, क्योंकि हम अपने जीवन में कई बुरे काम करते हैं, कई जाने अनजाने में बुरे काम हो जाते हैं। और तो इस प्रकार से हमारे को अपने कमाई का दशांश निकालना चाहिए। अगर हम दशांश नहीं निकाल सकते हैं फिर भी जो है हमारे को पूजा पाठ ज़रूर कराना चाहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि जब हम इस तरह से करेंगे तभी हमारा vastu dosh शांत रहेगा। अगले वीडियो में हम वास्तु शांति पूजा की विधि बताएंगे, आप उस वीडियो को भी देखिएगा।